Hi guys, welcome back to another video. So आज का वीडियो, चलो तो फिर मेरे Mutual Fund portfolio को रिव्यू करते हैं, ठीक है। तो ये तीसरा वीडियो डाल रहा हूँ मैं। अ, जिन्होंने पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले मेरे दो वीडियो डाल चुका हूँ, तो उनको भी देख लो डेट के हिसाब से। और फिलहाल आज का डेट है फाइव दिसंबर, तो जो रिव्यू हो रहा है वो पाँच दिसंबर का हो रहा है। आपको सामने डेट भी दिख रहा होगा, ट्यूसडे फाइव दिसंबर, ठीक है। अ, तो मैं आपको आज प्रोफाइल का रिव्यू करते हैं, ठीक है। लॉन्ग फॉर्मेट का वीडियो है, शॉर्ट्स का तो मैं डेली डालता ही हूँ। तो गाइस जो लोग पहली बार ये चैनल देख रहे हो, मैं डेली अपडेट करता हूँ, मेरे पॉजिटिव नेगेटिव जो भी रिटर्न्स आ रहे हैं उसका मैं डेली एक शॉर्ट डालता हूँ और बीच-बीच में मैं लॉन्ग भी डालता हूँ। हाँ, और बाकी चीज़ में एक बात ये बोल रहा हूँ गाइस, मुझे कुछ-कुछ लोग ना कमेंट्स में शॉर्ट्स में लिखते हैं कि भाई आपका, अ, रिव्यूज़, सॉरी, मुझे कमेंट में लोग डालते हैं काफ़ी, मैंने देखा है शॉर्ट्स में ना लोग डालते हैं और मुझे क्वेश्चन पूछते हैं कि गाइज, अ, आपका ये, अ, रिटर्न सेम क्यों दिखा रहा दो तीन दिन से। तो देखो गाइज मैं एक चीज़ क्लियर करता हूँ, अ, छुट्टी के दिन, और देखो मैं डेली डाल रहा हूँ, तो जैसा ग्रो में अपडेट आता है ना, चेंजेस आता है, वही चीज़ मैं सेम डाल देता हूँ शॉर्ट्स में, ठीक है। अगर आपको लगता होगा फेक बना रहा हूँ तो मेरे जो ये जो डेट दिख रहा है सामने, वो डेट भी आपके सामने ही है, पाँच तारीख। तो वो शॉर्ट्स के स्टार्टिंग के पहले मैं आपका वो डेट रखता हूँ तो आपके आपको डेट भी पता चले, ठीक है। तो वो क्या होता है कि सैटरडे संडे को वैसे भी अपडेट नहीं होता है एनी भी, और जो भी रिटर्न वगैरह क्या आया वो अपडेट नहीं होता, छुट्टी होगा तो उसमें भी अपडेट नहीं होता, ठीक है। तो अब आप मैं डेली डाल रहा हूँ गाइस, तो आपको वो चीज़ जैसा ग्रो में अपडेट आ रहा है मैं वैसा ही डालता हूँ, ठीक है गाइस। तो अभी फिलहाल इंट्रोडक्शन को लंबा नहीं करके आपको मेरी भावना समझ गई होगी मैं जो पहुंचाना चाहता हूँ। तो फिलहाल जो लोग कमेंट करते हैं, थोड़ा ये पूछते हैं कि यार अपडेट क्यों नहीं आ रहा, ये चेंजेस क्यों नहीं हो रहा, तो ये उसका आंसर है। चूँकि मैं शॉर्ट्स में आंसर बार बार दूंगा, इससे अच्छा मैंने सोचा वीडियो में एक बार बता दूं आप लोग को, ठीक है। तो चलो अब वीडियो को लंबा और नहीं खींचता, इंट्रोडक्शन को अपने आते हैं Mutual Fund प्रोफाइल के ऊपर मेरे, ठीक है। तो ये मेरा प्रोफाइल है, ठीक है। तो जैसे कि आपने टाइटल थंबनेल में देखा है, सेवन लैक्स का मेरा टोटल इन्वेस्टमेंट है। अभी तो सात लाख नौ हज़ार हो चुका है, मैंने बीच में और थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट भी किया है, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार मैंने किया है, ठीक है। तो अभी टोटल <clears throat> जिन्होंने मेरा अभी पहली बार वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बता दूं, मैं ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स मंथ से इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी ये जो रिटर्न आ रहा है, टोटल रिटर्न आप देख रहे होंगे कि नाइन पॉइंट फोर सिक्स का टोटल रिटर्न है, नाइन पॉइंट फोर सिक्स का, जो कि अच्छा है गाइस। फाइव टू सिक्स मंथ में नाइन पॉइंट फोर सिक्स परसेंट और sixty seven thousand sixty three rupees का रिटर्न है, ठीक है। सात लाख नौ हज़ार अगर इन्वेस्ट है तो सात lakh seventy seventy six thousand rupees मेरा रिटर्न बना है। और आज का वन डे रिटर्न देखोगे तो 1.2 परसेंट है, जो कि आठ हज़ार पाँच सौ नाइन्टी वन रुपीज़ हो चुका है मेरा। आ, अभी तक अगर मैं बोलूँ गाइस तो ये मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ इस इस रिटर्न से। बट अगेन आप सबको पता है, मुझे भी पता है कि ये फ्लक्चुएशन होते रहेगा। और मेरा स्मॉल कैप है तो जो लोग बहुत सोचते हैं कि स्मॉल कैप तो वॉलेटिलिटी रहता है, अप एंड हाई डाउन होता है, तो उसी के लिए मैं बोल रहा हूँ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, क्योंकि देखो मैं मैं ये एक दो दिन महीने के लिए नहीं करने वाला हूँ, मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर रहने वाला हूँ। एंड आप लोग का सपोर्ट अच्छा रहेगा तो मैं और अच्छा भी, अगर मेरा चैनल भी ग्रो कर रहा है तो मैं और इन्वेस्टमेंट करूँगा, ठीक है। और मैं मेरा तो कुछ प्रॉब्लम्स ना आए तो मैं ये मेंटेन करके चलूँ अमाउंट सात लाख, ठीक है, क्योंकि मेरा गोल तो है कि मैं इसको पंद्रह साल तक छोड़ूं, या पंद्रह नहीं तो मतलब जब तक एक करोड़ ना हो मेरा, क्योंकि मेरा चैनल ही आप देख रहे हो तो मेरा एक चैनल बनाने का ही पर्पज़ वही है, क्योंकि बहुत लोग नहीं बनाते वीडियो, नहीं दिखाते इतना डीप में, या दिखाते भी होंगे तो मुझे नहीं पता, मैंने देखा नहीं अभी तक यूट्यूब पे इतना सारा डिटेल में, और डालते भी होंगे लोग, बट मैं क्यों बना रहा हूँ चैनल ये, क्योंकि मुझे अपने आप को मोटिवेटेड रखना है और अपनी जर्नी ये चीज़ को कैप्चर करना है, सो that जब वन सी आर होगा ना तो मैं बैठ के देख सकता हूँ ये सब चीज़ें कि कैसे मैंने आ, कितना टाइम लगा मुझे वो बनाने में। और आप लोग अगर चैनल को अच्छे से शेयर सब्सक्राइब करते रहोगे, मेरा चैनल ग्रो होगा तो यार मैं वो पेमेंट अगर यूट्यूब से भी आएगा ना मुझे कुछ, वैसे तो मैं वो ज़्यादा सोच रहा हूँ, बट फिर भी अगर यूट्यूब से भी इनकम आना चालू हो तो मेरा तो जर्नी और जल्दी हो जाएगा वन सी आर का। फिलहाल तो मैंने लंबा सोचा हूँ टेन फिफ्टीन ईयर्स तक में, चूँकि मैं ज़्यादा ज़्यादा तो डाल नहीं पाता हूँ, जितना मेरे से होता है उतना ही डाल पाऊँगा मैं, ठीक है। एंड मैं विश करता हूँ कि ये थोड़ा और ज़्यादा ये ना हो जाए, कहीं प्रॉब्लम ना आ जाए, तो कहीं ये अमाउंट भी कम ना कर दूँ कभी सिचुएशन कैसे, but I will try to maintain कि अमाउंट मैं निकालूँ नहीं, ठीक है। फिलहाल अभी बात करते हैं तो ये ओवरऑल इतना है। अभी आप एक्स I R R देख रहे हो गाइस, तीनों मेरा तीन इन्वेस्टमेंट किस में है, एक है कोटक में, एक है निपॉन में और एक है एक्सिस स्मॉल कैप में, ठीक है। एक्स I R R देखेंगे आप तो 105 परसेंट है, ठीक है। और आप मेरा पोर्टफोलियो देखेंगे ना गाइस, तो मैंने प्योरली ये सारा अमाउंट ना आप देखेंगे मेरा, देखो ऑलमोस्ट सिक्स मंथ का दिखा रहा है मेरा, मेरा ये इन्वेस्टमेंट जो है मेरा प्योरली मैंने इक्विटी में रखा है, डेप्ट वो सब नहीं रखा, मेरा स्मॉल कैप ही है सारा, वो भी मैंने स्मॉल कैप में रखा हूँ, ठीक है। तो जिनको डर लगता है कि स्मॉल कैप में लॉन्ग टर्म पे रखना बहुत वोलेटिलिटी वगैरह, आप देखते रहो, चैनल को शेयर सब्सक्राइब करो, क्योंकि देखो रिस्क है तो इश्क है। मैं ये मैं सबको ये मोटिवेशन नहीं दे रहा हूँ कि आप जाके इसमें डालो, लेकिन मेरा एक एक्सपेक्टेशन है गाइज कि मैं ज़्यादा रिटर्न चाहता हूँ, तो थोड़ा मैं रिस्क लेना चाहता हूँ, मैं आई कैन बेयर दैट.
मतलब लॉ profit भी मैं चाहता हूँ, मतलब ऐसा नहीं है, बट ये कि ठीक है मैं डाल रहा हूँ, मुझे ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि टेन फिफ्टीन ईयर्स में मुझे अच्छा रिटर्न आएगा, ठीक है। तो अभी अगर मैं निपॉन का दिखाऊं आपको तो मैंने टोटल इसमें क्या इन्वेस्टमेंट किया हूँ, क्या है मेरा, आप देखिए। अभी आप देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट मैंने कितना किया है टोटल दो लाख बाईस हज़ार पाँच सौ नौ रुपया, ठीक है। अभी करंट वैल्यू क्या है उसकी two lakh forty three thousand one fifty one rupees, आप देख रहे हैं गाइस। और ये मैंने बीस हज़ार का रिटर्न है मुझे, ये ऑलमोस्ट nine point two eight percent है। और आप सरप्राइज हो जाओगे गाइस, ये मैंने पाँच छः महीने से नहीं कर रहा हूँ मैं ये, ठीक है, ये मैं कर रहा हूँ। पहला इन्वेस्टमेंट आप देख रहे हो मेरा तीन, तीन अक्टूबर से कर रहा हूँ, तो मतलब ऑलमोस्ट दो ढाई महीने, दो महीना पकड़ लो आप, दो महीने का ये रिटर्न है मेरा, ये ऑलमोस्ट दो महीने में आप देख रहे हो बीस हज़ार रुपया है ये, ठीक है। बट अगेन ये कम ज़्यादा होते रहेगा, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बट अभी फिलहाल जो रिटर्न है उससे मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। एक्स आई आर आर देखेंगे तो वन फिफ्टी सिक्स परसेंट है, जो कि बहुत एक्सट्रीमली हाई। अभी मैं मैं फिलहाल अभी करंटली देख रहा हूँ तो मार्केट काफ़ी हाई चल रहा है, ये बहुत हाई लेवल पे चल रहा है। बट जो सोचते हैं ना गाइस कि अभी हाई लेवल पे चल रहा है तो अभी इन्वेस्ट नहीं करना, आपको गाइस देखो अगर दस पंद्रह साल चलना है ना तो दस पंद्रह साल के हिसाब से आपको ये सब सोचना नहीं पड़ेगा कि मैं वेट करूं, ये करूं, वो करूं, आप करते रहो। अगर आप मेरी जर्नी देखोगे तो मैंने तो ये वन थर्टी फोर पे खरीदा था, तो शायद उस टाइम पे भी हाई होगा मार्केट, बोलने के लिए लोग बोलते हैं उसमें भी हाई होगा, पर मैं तो मेरा खरीदते जा रहा था। देखो मैंने वन थर्टी फोर पे यहाँ पे भी खरीदा हूँ, दो लाख तो मैंने उसी में डाला हूँ, वन थर्टी थ्री में लिया हूँ, वन थर्टी सेवन पे लिया हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे वन थर्टी नाइन पे लिया हूँ, वन फोर्टी थ्री हो रहा है, ठीक है। तो ये आप ये मत देखो मार्केट हाई लो क्या, आप अपना जितना बन रहा है इजीली वो डालो, जो आपकी कंफर्ट में लग रहा है मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ वो डाल दो। और बाकी जब market high life time low रहेगा तो वो टाइम ज़्यादा डालो, जैसे मैंने डाला। अभी मैं अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मैंने ऑलमोस्ट यहाँ पे एक जगह पे आप देखेंगे तो दो लाख देख रहे हो आप, ये अमाउंट, ये अमाउंट देख रहे हो आप, वन थर्टी फोर एन को मैंने इकतीस अक्टूबर को दो लाख में डाला था। तो यहाँ पे इसराइल का वॉर चल रहा था तो वो टाइम मार्केट डाउन हुआ था, तो मैंने खरीद लिया था, वन थर्टी फोर पे खरीदा था, तभी आप देख रहे हो वन फोर्टी सेवन पे करंट एन देखोगे तो वन फोर्टी सेवन चल रहा है, ठीक है। तो ये ओवरऑल इसका ये रिटर्न है, तो which is I am very satisfied, हम जिससे मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ, ठीक है। अब बाकी तो अभी मैं आगे और वीडियो का भी बनाते रहूंगा तो आपको देखते रहेगा कैसे डाउन अप जा रहा है। फिलहाल अभी के लिए अच्छा प्रोफाइल है, पाँच में से पाँच ही दूंगा मैं, अच्छा है मतलब सेटिस्फैक्शन के लिए। सेकंड मेरा है कोटक का, ठीक है। अब आप कोटक में देखो तो सबसे ज़्यादा मेरा इन्वेस्टमेंट इसी में ही है, ठीक है। मैंने तीन लाख दस हज़ार का किया था, ठीक है। अब ये मैंने अक्टूबर से नहीं, ये मैंने किया था स्टार्ट, आप देखेंगे तो सबसे पहला मेरा इन्वेस्टमेंट था ढाई सौ रुपये का, ठीक है। तो अब आप देखो गाइज ये ऐसी जर्नी होती है। अब आप 3 लाख तो आपने देख लिया, ठीक है, ये सोच के कि यार 3 लाख है, लेकिन आप ये सोचो कि मैं अगस्त से डाल रहा हूँ, कभी 250 डाल रहा हूँ, कभी 500 डाल रहा हूँ, कभी 600 डाल रहा हूँ, कभी 350 बचा रहा हूँ, डाल रहा हूँ, 500 डाल रहा हूँ, 250 डाल रहा हूँ, 250, 250, 200, 1500, 500, five six, five six, five sixty two, देख रहे हो आप 100 रुपया गाइस। तो इस हिसाब से देखो साढ़े सत्रह हज़ार रुपया। तो गाइस देखो ये एक जर्नी होती है। मैं चाहता हूँ ना लोग, आप लोग भी ऐसे ही मोटिवेट हो, वो यंग हो या जो भी मेरे एज का हो, जो भी हो, कि जर्नी ऐसी बिल्डअप होती है गाइस। आज 3 लाख मैंने इन्वेस्ट किया है, अगर आज मैं 5 महीने पहले यही सोचता कि डालूँ कि नहीं डालूँ वीडियोस वगैरह, मैं वीडियोस बनाने का ही मेरा पर्पज़ यही है गाइस कि मैं अपने आप को भी चार्जअप रखूँ, मोटिवेटेड रखूँ, कि मैं भी इन्वेस्टेड रहूँ लॉन्ग टर्म तक, और खासकर मेरे साथ रहते रहते कोई और लोग भी जर्नी में खुद भी स्टार्ट हो जाए, क्योंकि नेगेटिव तो आप नहीं जाओगे गाइस। इन्वेस्टमेंट करो कभी भी आप ही के लिए अच्छा है। बाकी तो जो वीडियो देख रहे हैं, मज़े ले रहे हैं, वो मज़े ले सकते हैं। तो अभी आप देखो गाइज, आप देख रहे हो किस तरीके से इतना इतना डाला हूँ। और लास्ट में मैंने फिर एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया था अभी वही इसराइल वॉर पे, कौन सा किया था मैंने, 31 अक्टूबर पे। आप देख रहे हो 2 लाख रुपए डाला था, 900 यूनिट मिला है मुझे इसमें 222 रुपये पे। और आज इसका क्या मिल रहा है एनएवी, करंट एनएवी इसका 245 रुपीज़ है। तो आप देख रहे हो अब जो ये मैंने खरीद लिया ना 222 रुपीज़, अब इससे 2000 उन दो या 200 रुपया कितना भी कम ज़्यादा होता, मैंने ये ब्लॉक कर दिया ये अमाउंट, जब तक मैं बेचूंगा नहीं तब तक वो बिकेगा नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से ये होता है कि जिस हिसाब से आप अब ये वेट मत करो कि आज ज़्यादा हाई है कल लो है, कभी वेट मत करो। आप अपना जो कंफर्ट बनता है, जिस जो इन्वेस्टमेंट करने से आपको फर्क नहीं पड़ता, वो अमाउंट डाल दो। आप वेट मत करो मार्केट का लो आपका। हाँ, जब बहुत ज़्यादा लो हो जाएगा तब आप ज़्यादा इन्वेस्ट करो, ये मेरा सजेशन है। बाकी आप अपना भी गाइड कर सकते हो, अपना भी दिमाग लगा के रिसर्च कर सकते हो। तो आप अभी इसमें देखो, ऑलमोस्ट मैंने फर्स्ट इन्वेस्टमेंट किया था अगर मैंने अगस्त में, तो ऑलमोस्ट 5 मंथ्स हो चुका है मुझे, ठीक है। 5 मंथ्स में कितना रिटर्न आया मुझे, thirty thousand two hundred and seventy nine rupees, जो कि 9.76% है रिटर्न। बहुत अच्छा है गाइज ये, ठीक है, ये बहुत अच्छा रिटर्न है, मतलब मैं सेटिस्फाइड हूँ। बाकी तो देखते हैं अभी और 5-6 महीना है। एक्स आई आर आर देखेंगे तो 114% है, वो भी काफ़ी हाई है। अगेन ये वॉलेटिलिटी होगा, मुझे पता है ये नीचे भी जाएगा, तो अगेन तभी तो मैं वीडियो बनाऊंगा, आपको पता चलेगा ना कि अप डाउन ऐसे अप अप नहीं जाते रहता। तो अभी ये फिलहाल आज का करंट का रिटर्न देखोगे, आज का डे का रिटर्न देखो तो चार हज़ार वन थर्टी नाइन रुपीज़ है, अगेन अच्छा है। तो टोटल आप देखेंगे तो 5 महीने के अंदर मैंने 30,000 रुपये तक मेरा रिटर्न आया इसमें। इन्वेस्टमेंट अभी मेरा 3,10,000 का था, तो अब 3,40,000 हो चुका है।
ठीक है, तो ये मेरा सेकंड फंड है। और लास्ट फंड जो मेरा है, फंड जो मेरा, ये सबसे पहला इन्वेस्टमेंट मेरा एक्सिस में था। ये मैंने खुद से ही अपने से ही ग्रो वगैरह मैं चेक करता था कौन किसके रेटिंग्स अच्छे हैं वगैरह। इसका एक्सपेंस रेशियो कम था वो टाइम पे, फाइव स्टार जब मैंने इन्वेस्टमेंट किया था तभी फाइव स्टार इसकी रेटिंग थी, एक्सपेंस रेशियो भी इसका कम था बहुत, तो इसीलिए मैंने इसमें पहला पंद्रह हज़ार, आप देख रहे हो फर्स्ट जर्नी मेरी स्टार्ट हुई है चार जुलाई से, वन एटी वन रुपीज़ का मेरा एन था, पंद्रह हज़ार का मैंने ख़रीदा था ये, ठीक है। तो ये यहाँ से देखो आप कैसे, तो ये एक्चुअल मेरी जर्नी यहाँ से स्टार्ट होती है चार जुलाई से दो हज़ार तेईस से, और अभी फ़िलहाल दिसंबर है आज, पाँच पाँच दिसंबर है आज, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हो चुका है पाँच छः महीना। तो अब आप देखो गाइज इसमें कैसे मैंने पंद्रह हज़ार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, टू फोर्टी नाइन, मतलब टू फिफ्टी रुपीज़, वही पाँच सौ, छः सौ, ढाई सौ, तीन सौ, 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 ये मैं आपको दिखा रहा हूँ गाइज। देखो ऐसे बिल्ड होता है। अब अगर मैंने ये one seventy, one lakh seventy five thousand बनाया है ना, तो वो एक दिन में नहीं डाला है, वो धीरे धीरे करके बचा के पैसे यहाँ वहाँ करके, देखो एक सौ एक रुपया, पाँच सौ रुपया ये, और अब यहाँ देखो एक लाख रुपया डाला था मैंने यहाँ पे थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को, तो इसमें एक लाख डाला था, दो लाख रुपया मैंने कोटक में डाला था, दो लाख निपॉन में डाला था, तो one lakh one thousand one thirty six unit मिला एटी सेवन रुपीज़ के एन पे। और आज इसका तो टोटल मैंने एटी थ्री एन मैंने सस्ते भी खरीदे हैं, एटी वन में देखो पंद्रह हज़ार में यहाँ खरीदा था जुलाई में, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो अभी करंट इसका N A V ninety five rupees है, ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं मेरे को इस हिसाब से बन रहा है वो, और इसका एक्स आई आर आर मुझे कितना बन रहा है, sixty eight point four eight percent, जो कि बहुत अमेजिंग है। मतलब मैं सेटिस्फाइड ही हूँ, इससे भी अच्छे ही रिजल्ट आएंगे। फिलहाल तो देखते हैं अभी क्या है, आगे कैसा जाता है, क्या मार्केट होता है, बट फिलहाल के लिए ये भी अगेन एक्सेस भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो आप देखेंगे तो मेरे तीनों तीनों मेरे एसेट अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। और गाइस बहुत लोग ये जो बोलते हैं ना कि मार्केट बहुत हाई चल रहा है, बहुत लाइफ टाइम बहुत हाई है, ठीक है, अभी बहुत हाई है वगैरह, तो मैं एक बात बोलता हूँ गाइस, आपको सिर्फ एक ही बात बताऊंगा। अब ये देखो गाइस, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। देखो ये एक्सिस का ऑल टाइम वाला है, ठीक है। आज 2018 से जो इसका पहला एनएवी था तीस रुपया, ठीक है, तीस हुआ, देखो 2018 से तीस हुआ, ठीक है, फिर 2000 यहाँ पे 29 था, फिर गिरा 2019 में 29 का 28 हुआ, ज़्यादा नहीं हुआ, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, अब यहाँ पे जो देख रहे हैं आप 2020 में आओगे आप देखो 35 का हो गया। तो अब किसी ने यहाँ पे तीस रुपए में खरीदा होगा तो वो सोचेगा यहाँ पे कि अरे यार फोर्टी फाइव रुपीज हो गया है, ये तो लाइफ टाइम हाई है, इससे ज़्यादा नहीं होगा। या गाइज ऐसा नहीं सोचना होता है एक्चुअली, पता है आप लॉन्ग टाइम इन्वेस्टेड हो ना, दस पंद्रह साल के लिए सोच रहे हो, आप एक दो आज लगा के कल थोड़ी निकालने वाले हो, दस पंद्रह साल रखने वाले हो, तो उसको आप लाइफ हाई लो हाई ये सब मत पढ़ो, आप सीधा डाल दो, जो आपका कंफर्ट वाला इन्वेस्टमेंट बनता है डाल दो।
ठीक है। मैक्सिमम तब डालो जब आपको लगता है कि मार्केट बहुत लो है, ठीक है, तब डाल दो। ये मेरा एक सजेशन है, क्योंकि मैं इस तरीके से करता हूँ, बाकी आप लोग तो अपने हिसाब से रिसर्च कर सकते हो। बट आप देखो ये 47 हुआ, 47 होते होते 50 हो गया, 70 हो गया, 60 हो गया, और अभी आप देखो आज 80, 92, 93, 95 तक चले गए। तो अब जिसने यहाँ पे सोचा होगा अरे यार ये तो बहुत हाई है, इसको 30 रुपये आन दो, 30 रुपये आएगा तब डालूंगा वापस, तो ऐसा करते करते तो 95 हो गया ना वो। अब मैं ये नहीं बोल रहा 95 में भी नहीं होने के लिए, वो ये भी हो सकता है 29, बट इतना आप सोचने जाओगे तो वो चीज़ के लिए भी बहुत मार्केट सबको बहुत डूबना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसी, ठीक है। तो इतना आप नेगेटिव रहोगे तो फिर कभी कुछ कर ही नहीं पाओगे, ठीक है। और, अ, फिलहाल आज तक का बैकअप डेटा भी आप देखेंगे, कोई भी पुराना डेटा देखेंगे, फ्यूचर का तो किसी को पता नहीं। Mutual fund में ऐसा तो नहीं होता कि जीरो इंटरेस्ट जीरो रिटर्न मिला है, ठीक है। बाकी ये रिटर्न्स कितना मिलता है, पॉजिटिव क्या मिलता है, मैं तो आपको डाल ही रहा हूँ इसके अंदर, ठीक है। और बाकी चैनल को गाइज, बाकी यार आप लोग ये जर्नी मैं इसीलिए बना रहा हूँ गाइज। तो ओवरऑल आप देखेंगे तो मैं काफ़ी अच्छा मेरा रिटर्न, मैं अभी तक सेटिस्फाइड हूँ रिटर्न से, ठीक है। फिर देखते हैं बाकी कैसा जाता है, क्योंकि मैंने ओवरऑल अभी तो 5-6 महीने से इन्वेस्टेड हूँ, तो अभी तक लॉस में तो नहीं है। बाकी लॉस में भी रहेगा, profit में भी रहेगा, वो तो आपको टाइम के साथ मैं वीडियो बनाते रहूँगा, शॉर्ट्स में डालता हूँ डेली, तो वो भी आप देख लो, ठीक है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब, मेरा चैनल ही गाइज मैंने नहीं इसलिए बनाया ना, खुद को ही मोटिवेट रखने के लिए नहीं, सबको भी। और इनफैक्ट मेरा तो ये है कि मैं कितने जल्दी से जल्दी 1 करोड़ का मेरा जो फाइनेंशियल फ्रीडम का मेरा गोल है फिलहाल अभी करंटली। और ना इसमें बहुत लोग बोलेंगे कि यार तेरा 10 साल बाद होगा, 12 साल बाद होगा, तो यार तो वैसे फिर मैं बैंक में भी रखूँगा तो मेरा नहीं होगा ना, वो तो उससे भी वर्स हो जाएगा। तो कम से कम यहाँ मैं लगा के कम से कम कुछ तो एक्सपेक्टेशन करूँ, कुछ तो मोटिवेटेड रहूँ, ठीक है। तो नेगेटिव बात दिमाग से निकाल दो गाइस, बी पॉजिटिव, ठीक है। और जो पॉजिटिव नहीं हो पा रहे तो वीडियो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, देखते रहो ना कैसे चल रहा है, कैसे जर्नी। मैं डाउन जा रहा हूँ तो मेरी जर्नी को देख के हंस लेना बाद में कि बच गया भाई मैं। अब जा रहा हूँ तो मोटिवेट होके खुद भी इन्वेस्टेड रहना, और जो लोग को साथ में मेरे साथ ही खुद भी इन्वेस्टमेंट करते रहना तो करते भी रहना। बट ओवरऑल मैं ये बोलना चाह रहा हूँ गाइस कि आप अपना गोल सेट करो और गोल के हिसाब से इन्वेस्टमेंट चालू कर दो, ठीक है। रैदर देन डूइंग नथिंग, थोड़ा थोड़ा स्टार्ट करो, 100 रुपये से स्टार्ट करो, जैसा भी करना है करो। बट हाँ, उससे भी इंपॉर्टेंट वो तो करना ही है, बट उसके बाद जो इंपॉर्टेंट और एक चीज़ है वो मेरा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। ये बाय एंड टेक केयर।